Guys, Realme ने अपने स्मार्ट टीवीज़ की प्री बुकिंग स्टार्ट कर दी है। प्री बुकिंग के साथ ही Realme अपने कस्टमर्स को डिस्काउंट ऑफर भी दे रहा है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि Realme के टीवीज़ की प्री बुकिंग कैसे की जाए, प्री बुकिंग के प्रोज एंड कॉन्स कौन से हैं एंड कौन से डिस्काउंट ऑफर्स Realme अपने कस्टमर्स को ऑफर कर रहा है। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Now without wasting any time let's get started. Realme के प्री बुकिंग ऑफर का नाम है blind order. इस ऑफर की वजह से कोई भी पर्सन Realme के स्मार्ट टीवीज़ को प्री बुक कर सकता है। प्री बुकिंग करने के लिए interested buyers को पे करने होंगे 2000 रुपये as a deposit to book in the advance. लेकिन ये ऑफर सिर्फ 18 मई से 24 मई तक ओपन है। टीवी की ऑफिशियल प्राइस जानने से पहले ही आप उसे ऑर्डर कर सकते हैं। एडवांस बुकिंग हो जाने के बाद जिन लोगों ने टीवी को प्री बुक किया है उनको टीवी की ऑफिशियल लॉन्चिंग के बाद remaining amount पे करनी होगी to get the actual TV. And remaining amount pay करने की भी टाइम लिमिट है जो कि है फ्रॉम 25 मई टू 31 मई। प्री बुकिंग के साथ ही एक ऑफर भी दिया गया है जो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले ये जानते हैं कि प्री बुकिंग कैसे होगी। Realme के स्मार्ट टीवीज़ की प्री बुकिंग करने के लिए आपको Realme के वेबसाइट के बुकिंग पोर्टल में जाना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां जाके आपको सिर्फ पे डिपॉजिट पे क्लिक करना है एंड उसके बाद एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। उसमें फिर आप रजिस्टर या फिर लॉगिन करके पेमेंट कर सकते हैं। प्री बुकिंग के साथ ही Realme की तरफ से एक ऑफर भी दिया गया है। जो भी लोग प्री बुकिंग करेंगे उन्हें 500 रुपये का एक कूपन भी दिया जाएगा। That is a discount coupon on every single purchase of above 5000 rupees from the website. यानी कि जितने भी ऑर्डर्स आपके 5000 रुपये से ज़्यादा होंगे उन पे आपको 500 रुपीज़ ऑफ मिलेगा। सो बेसिकली जो भी 5000 रुपये से ज़्यादा की शॉपिंग करेगा Realme की वेबसाइट पे उन्हें 500 रुपये का डिस्काउंट दिया जाएगा एंड ये 500 का डिस्काउंट आपके अकाउंट में 1 जून को क्रेडिट किया जाएगा। लेकिन ये 500 ऑफ कूपन सिर्फ 1 जून से लेकर 30 जून तक वैलिड है। उसके बाद कूपन्स एक्सपायर हो जाएंगे। अकॉर्डिंग टू मी बिना किसी चीज़ का प्राइस एंड कंप्लीट स्पेसिफिकेशन जाने उसकी बुकिंग करनी ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि अगर बाद में आपको उसका प्राइस ठीक ना लगे या फिर उसी प्राइस रेंज में इससे बेहतर टीवी हो तो आप वो लेना चाहें तो उस चीज़ में भी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि कहीं पे भी बुकिंग कैंसिल कर देने के बाद रिफंड ऑफ मनी के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है। लेकिन अगर आप Realme brand के फैंस हैं एंड आपने 100% मन बना लिया है इस टीवी को ख़रीदने का, so you can go with the pre booking. जैसा कि कंपनी ने मेंशन किया है, प्री बुकिंग वाले कस्टमर्स को 100% टीवी सबसे पहले डिलीवर किए जाएंगे। एंड गाइज, अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो के बारे में आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thanks for watching the video and don't forget to subscribe our channel.